बिस्मिल्ला इरफ्मान रहीं, असलाम अलेकूं, my dear student, my name is इत्राना मुहमद राशिद, I am your English teacher. Dear student, English class 10th में आज हमने translation paragraph 1 से 4 तगरने, ये translation paragraph उर्दू से English में हमने इनकी translation करनी होती, उर्दू का paragraph आपको दिया गया होता है, उस paragraph को आपने English में translate करना होता है. Dear student, paragraph को translate करने के लिए दो चीज़ें जो हैं, वो बहुत ही एहमियत की हामिलें, उनको आपने मदे नज़र रखना है, paragraph को याद करने या हुद को साव करने से पहले. सबसे पहले, आपने पूरे paragraph का जैदा लेना हैं कि उसमें कौन से टैंसिस इस्तमाव किये गए हैं. Second, दूसी बाद के हमें पता है कि English और उर्दू डो डिफरेंट नेंगीजिस हैं और उनकी कंस्ट्रक्शन में भी तोड़ा सा फ़र्गे. मेरा आजिए के हैं सब्जेक्ट गया होता है, उसके बाद वर्ग और आखिव में ऑब्जेक्ट जब्कके उर्दू में सब्जेक और आखिव में यह ब्ज़ा गया होता है. पेराग्राफ नुमर वन है उसकी मैं आपके लिए ट्रांसेशन कर रहा हूँ मेरे घर के सामने एक बाग है उसमें बहुत से पौदे और दरखते हैं बाहर के मौसर में कही दरंके फूल खिलते हैं उनकी फश्बू एक गिफ पैल जाती है शाम को बाग आदमों और बचों से भर जाता है लोगी दर उधर फिते हैं और मुख उठाते हैं बचे बाग में दोड़ते हैं और यहां हैं वो दूसरे लमें वो बाग के दूसरे कौने में हर शाम में भी बाग में सहर के लिए जाता हूँ बहुत चे माली बाद की देखबाल करते हैं। यह पूर परग्राफ हमारे पाफ प्रेदेंस में दिया हुआ है। तो लहाज़ आप जब इसकी ट्रांसलेशन करेंगे तो आपने मंदे नदर रखना है कि उसका जो देंस है वो आपने प्रेदेंस में लिग रहा है। मेरे घर के सामने एक बाग है, there is a garden in front of my house, उसमें बहुत से पौदे और दरक्त है। There are many plants and trees in it, बहार के मौच्चर में कई रख के पूल खीलते हैं, there grown flowers are many colors in Spain, उनकी कुछ्ष्भू इंद भीख भैल जाती है, there fragrance spreads all around, शाम को बाग आद्मी ओ, और बच्चों से भर जाता है। In the evening the garden is filled with men, women and children, लोग इस अब अदर भीते हैं और उठाते हैं, people render here and there and enjoy themselves. Children run around in the garden, now they are here and at the next moment, they are in the other corner of the garden. I also go to the garden for a walk on every evening, many gardeners look after the garden. Paragraph number 2 जितनी के नशे को फराज बहसे नमात भी आता हैं, जब इसकान बिल्कुल नावीज हो जाता है. In the ups and downs of life, such moments come when men feel quite hopeless. उसे अधर तरवा देरा या देरा नजर आता है, he feels utterly disappointed और उसकी मुकाबर रिसक्टर्स पतम हो जाती है. He loses his power to compete. ये बात इंसान के खिलाब है, this is against the dignity of men. दुन्या में जितने भी तरकी हुई है, तो उसकान को हिमत का नसीजा है, जो के लाग ताला ने इंसान को अताव फर्माई है. All the progress the world has made is the result of the determination and spirit that Allah has restored upon men. इंसान को चाहिए कि अभी हिमत ना हारे बजिए मतानवार ना कामियों का मुकाबला करें. Man should never lose heart, rather he should face failure in a many manner. Allah ताला एक जिन जरूर काम्याभी अतार करेगा. Surely Allah will bless him with success one day. Third paragraph, एक दपा का धिकर है कि भीकर एक दरिया की किनारे रहता था. Once upon a time a jackal lay near the bank of a river. दरिया की कुछे किनारे पर खरूजे के बहुं से खेट थे. There were many fields of man on the other side of the river. दरिया गेरा और चोड़ा था. The river was deep and white. इजर जी भर कर खाना चाता था. The jackal wanted to eat man to his field. वो दरिया अभूर नहीं कर चकता था. He could not cross the river. एक दे उसे अपने उसे कहा गर तुमुझे दरिया की किनारे ले चलो तो मैं तुम्हारा बहार शुकर उदार हूँगा. One day, one day he said to his friend a candle. I shall be well thankful to you if you take me to the other bank of the river. The jackal jumped on to the back of the camel. The camel wetted across the river and reached the other bank. The jackal went into the fields of manhand and began to eat manhand with relish. Paragraph number four, डरे के चल सार बात हुआ का तेल खत्म हो जाएगा. It is fair that the world will run out of oil in a few years. हरोल की ये कोशिक का राए के तें के बनादी जटीए तरियाग करे. Every country is trying to discover whole reserves of oil. मालूम नहीं की ये कोशिक ये सार तर काम्याब होगी. It is not yet known how much fruit this effort will bring. जरुवत उस्पास के करें हम अपनी तेल की जरुवत को कम करें. The need is that we should reduce our needs of oil. चलने तो जरा में तेल की खंपत को कम नहीं किया जा सकता. The use of oil for industry and agriculture cannot be reduced. अग बता में ची जरुवत को कम किया सकता है. But the private needs can be cut down. हमें चाहिए के बाहिट जर्कारों की जगा बसे दरामत करें ताटतान में मूंके लिए बसों की समुलत को बहतर बनाया जा सके. We should import buses in the state of God so that the facilities of buses for the students can be improved. Dear students, I hope के आपको इन पारग्राफ की अच्छे तरीके से translation समझा गई होगी. अगर इसके बाद जूद कोई भी आपको प्रावलम में सिल सो तो आपको इसे रफ़ता कर सकते हैं. Allah.